हाय Leo और monthly Predictions में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे may का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। I am so sorry videos में बहुत लेट बना पा रही हूँ इस बार और इंग्लिश की वीडियोस नहीं बना पाऊँगी क्योंकि थोड़ा सा समय की कमी है, लेकिन मैं कोशिश करूँगी ये वीडियोस आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाएँ। तो बात करते हैं may का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है। गिवन द situation corona की जो चल रही है और आ, सब लोग किस परेशान हैं, कंफ्यूज्ड हैं, पता नहीं है क्या हो रहा है, तो इन सारी सिचुएशन के बेस पे मुझे लगता है कि ये महीना जो है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये समझने के लिए कि कैसा रहने वाला है और हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो मुझे ऐसे लगता है कि may का महीना आपके लिए जो शुरू होने वाला है वो आ, किसी ऐसी बात से या किसी ऐसी चीज़ से शुरू हो सकता है जहाँ पे आपको या तो कोई डिसीजन लेना होगा, या तो कोई जजमेंट आपको मेक करनी होगी, या फिर आपको कोई ऐसी चीज़ जो शायद आपने अभी तक लोगों के साथ शेयर नहीं की थी, अपने परिवार के साथ शेयर नहीं की थी, अपनों के साथ शेयर नहीं की थी, वो आपको शेयर करनी पड़ेगी। तो may का महीना किसी ऐसी चीज़ के साथ शुरू हो सकता है जो आपको अपने तक आपने रखी थी या फिर अचानक से आपको पता लगी और उसको लेकर या तो आपको कोई बड़ा डिसीजन लेना है या आपको सबको उस चीज़ को बताना है। हैविंग सेड that, ऐसा भी लग रहा है कि इस महीने आप अपने परिवार को लेकर, बच्चों को लेकर या अपने पास्ट को लेकर थोड़ा सा वरीड हो सकते हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके पास से रिलेटेड कोई सिचुएशन हो, कोई ऐसा इंसान हो, कोई ऐसी चीज़ हो जो आपने अपने पास्ट में की हो, लेकिन उस वक्त आपने उसके बारे में ना सोचा हो और अब सडनली वो चीज़ जो है वो वापस से लाइट में आ रही है और आपको उसको देखना पड़ रहा है या आपको उसको भुगतना पड़ रहा है। अब उसके साथ मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बोलना चाहूँगी कि ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए कि आप अपने आप के लिए सोशल डिस्टेंसिंग और जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं इस मंथ के वो ज़रूर फॉलो करें और अपनी हेल्थ का बहुत अच्छे से ध्यान रखें, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि एक ये जो डिसीजन मेकिंग है या ये जो जजमेंट है या जो चीज़ आप अपने सबके साथ शेयर करने वाले हो, ये कहीं ना कहीं is going to be very heavy on you. तो आपके लिए वो बहुत डिफ़िकल्ट रहने वाला है और स्ट्रेसफुल रहने वाला है। और कहीं ना कहीं पास्ट में जब ये सिचुएशन हुई थी तो आपने इसके बारे में नहीं सोचा था, या फिर हो सकता है कि पिछले महीने आपने चीज़ों को या जो आपको एक तरह से इंस्ट्रक्शंस या गाइडलाइंस फॉलो करनी थी वो आपने फॉलो नहीं की और उसकी वजह से आपको कोई इशू हो रहा है। तो आपने ये ध्यान रखना है कि आप गाइडलाइंस फॉलो करो और आपने ये ध्यान रखना है कि अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जिसमें आपको थोड़ा सा भी डाउट होता है कि आपको स्ट्रेस हो रहा है या आपकी हेल्थ में कोई इशू हो रहा है या आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आपने उस चीज़ को इग्नोर नहीं करना है, आपने इमीडिएटली उस चीज़ पर रोशनी डालनी है, विच मीन्स कि कनेक्ट करना है, चाहे अपनी फैमिली के साथ कनेक्ट करो, चाहे लोगों के साथ कनेक्ट करो, एज इन डॉक्टर्स के साथ कनेक्ट करो, लेकिन आपने किसी ना किसी के साथ साथ जो कनेक्ट करना ज़रूरी है। और अगर आप अकेले रहते हो तो बेशक आप अथॉरिटीज़ के साथ कांटेक्ट करो, लेकिन वो बहुत ज़रूरी रहेगा आपके लिए और आपने वो करना है। किसी भी चीज़ को, किसी भी सिचुएशन को इग्नोर नहीं करना है। और अगर कोई भी ऐसा जजमेंट या कोई भी ऐसा डिसीजन आता है जो आपके हाथ में नहीं है लेकिन बहुत स्ट्रांग है और उसकी वजह से आपको कोई नुकसान हो सकता है या उसकी वजह से आपके लाइफ सिचुएशंस में कुछ ऑल्टरेशंस हो सकती हैं, तो आपने उसको एड्रेस ज़रूर करना है। कहीं ना कहीं मुझे आपके कार्ड्स देख के ये लग रहा है कि ये सारी सिचुएशन जो है टू वीक्स से लेके टू मंथ्स तक चल सकती है विच मीन्स कि may के महीने में शुरू होके ये हो सकता है कि दो, पहले दो हफ्ते ये सिचुएशन थोड़ी सी हावी हो या एक्चुअल में दो महीने तक ये सिचुएशन एक्सटेंड हो। लेकिन उस सिचुएशन के बीच में ये बहुत ज़रूरी रहेगा कि आप अपने आप को बैलेंस रखो। आप अपने आप को जितना बैलेंस रखोगे, आप अपनी हेल्थ को जितना बैलेंस रखोगे, आप अपनी थॉट्स को जितना बैलेंस रखोगे, उतनी जल्दी आप इस सिचुएशन से बाहर निकलोगे और एक बेटर तरह सिचुएशन में जा पाओगे। उसके साथ में ऐसा भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को फाइनेंशियल ट्रबल कुछ चल रही थी, फाइनेंसेस पूरे नहीं थे और वो थोड़ा सा और एक्सटेंड होने वाला है, लेकिन थोड़े टाइम के बाद अब बैलेंस से आप चलेंगे तो वो ट्रबल जो है वो ख़त्म हो जाएगी। एक तरह से अगर देखूं मैं तो ऐसा लगता है कि जिस तरह के कार्ड्स आपके आए हैं, जजमेंट, हर्मिट, टावर, ये कार्ड्स कहीं ना कहीं स्टार, ये कार्ड्स कहीं ना कहीं बोल रहे हैं कि इस टाइम में आपकी लाइफ में शिफ्ट आ रहा है या कोई बदलाव आ रहा है और ये बदलाव थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है और थोड़ा सा कुछ ऐसा है जो आपके एक्शंस के कारण हो रहा है या आपने कुछ ऐसा किया है पास्ट में जिसके कारण ये हो रहा है। और अगर ये अपनी फैमिली को लेकर, बच्चों को लेकर या किसी सिचुएशन को लेकर वरी है तो आप बिल्कुल ये ध्यान रखें कि आपको वॉइस आउट ज़रूर करना है, आपको बोलना ज़रूर है, आपको एक्सप्रेस ज़रूर करना है, छुपाना नहीं है, अपने तक नहीं रखना है। और अगर आप वॉइस आउट करोगे तो आपको डेफिनेटली इसका सोल्यूशन मिलेगा। इसके साथ में इस मंथ में आपने अगर हो सके तो कुछ भी नया स्टार्ट नहीं करना है, अगर हो सके तो नई जॉब अगर आपको मिलती है तो नई जॉब आपने पिक नहीं करनी है इस महीने में। रादर आप अपने लिए कोई और जॉब ढूंढने की कोशिश कर सकते हो, आप अपने लिए कोई और काम ढूंढने की कोशिश कर सकते हो, लेकिन जितना हो सके आपने इस महीने में वो नई शुरुआत नहीं करनी। अगर आप जॉब मिल रही है आपको तो आप नेक्स्ट मंथ की ज्वाइनिंग डेट ले लीजिए, मंथ के एंड की ज्वाइनिंग डेट ले लीजिए, लेकिन इस महीने में नई शुरुआत नहीं करनी है। उसके साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप अचानक से बाहर निकलना ना शुरू कर दें, मतलब आपको ऐसा ना लगे कि हाँ चलो अब आज़ादी मिल गई, अब बाहर निकलो, अब हम सब कुछ कर सकते हैं बाहर जाके, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आपके लिए डेंजरस हो सकती है और वही वो चीज़ हो सकती है जो शायद आप एक्सपोज हुए और आपने किसी को बताया नहीं, आ, मतलब आप किसी ऐसे इंसान के साथ कनेक्ट हुए जिस जो corona पॉजिटिव था, आपने किसी को बताया नहीं और उसकी वजह से आपको जब सिम्टम्स आए या किसी तरह की प्रॉब्लम हुई तो वो प्रॉब्लम बढ़ गई। तो आपने इस महीने ऐसा नहीं करना है। मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि Leo के सारे लोग जो है या ज़ोडिएक साइन के सारे लोग जो हैं उनको corona पॉजिटिव होने के चांसेस हैं, लेकिन कहीं ना कहीं स्टार्स ऐसे हैं कि आप किसी ऐसे इंसान के कांटेक्ट में आ सकते हो। लेकिन अगर आप कॉन्शियस रहोगे, अगर आप इमीडिएटली उस चीज़ को लेकर एक्शन लोगे तो आप डेफिनेटली इस चीज़ से बच सकते हो। तो आपने ये इंश्योर करना है कि अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप बाहर मत जाओ, ज़रूरत नहीं है तो लोगों के साथ कनेक्ट मत हो, और अगर ज़रूरत है तभी बाहर जाओ, लेकिन पूरे प्रिकॉशंस लो। और अगर कोई भी ऐसी चीज़ आपको लगती है जिसके बारे वजह से आपको अपनी हेल्थ में डिस्टर्बेंस लग रहा है, और ज़रूरी नहीं है corona, अगर आपको अपनी हेल्थ में जनरली भी कोई डिस्टर्बेंस लग रहा है, कोई हार्ट रिलेटेड कोई अदर इशू लग रहा है, तो आपने उस इशू को इग्नोर नहीं करना है फॉर श्योर। और अगर आप वो नहीं करोगे तो ये महीना थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा डिफ़िकल्टी वाला होगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपको डेफिनेटली एक बैलेंसिंग सिखा के जाएगा, डेफिनेटली आपको एक नई होप भी दे के जाएगा और वो होप आपके लिए वर्कआउट करेगी। तो अगर आप अपने आप को बैलेंस रखोगे, अगर आप अपने आप को नेगेटिव नहीं रख करोगे, अगर आप रिग्रेट नहीं करोगे, रादर एक्शन लोगे जो चीज़ें आपने की हैं, तो ये महीना जो है वो आपके लिए पॉजिटिवली वर्क करेगा। और थोड़ी सी जगलिंग है, थोड़ी सी फाइनेंशियल जगलिंग है जो बहुत टाइम से I know चल रही है बिकॉज ऑफ ये सारी सिचुएशन, लेकिन ऐसा लगता है कि ये थोड़ा सा दो हफ्ते से लेके दो महीने तक एक्सटेंड होगी और फिर सारी सिचुएशन जो है आपके कंट्रोल में आ जाएंगी। तो उतना सा आपको बैलेंस करके चलना जो है वो ज़रूरी होगा। तो आप प्लीज़ उस बैलेंसिंग को रखिए, अपने हेल्थ का ख्याल रखिए और कोई भी इशू, कोई भी थॉट आपको लग रही है, चाहे वो अपने बच्चों को लेकर हो, चाहे अपने पेरेंट्स को लेकर हो, चाहे फैमिली को लेकर हो, चाहे पास्ट के किसी लो, लोगों को लेकर हो, तो उसको एक्सप्रेस ज़रूर कीजिए। चक्र मंथ आपका Throat chakra आया है, उसकी वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, तो उस वीडियो को देखिए, मेडिटेशन ज़रूर कीजिए। और इस महीने मेडिटेशन आपके लिए इसलिए भी ज़रूरी रहेगी क्योंकि आपको वॉइस आउट करना बहुत ज़रूरी होगा। जो चीज़ आप सोच रहे हो, जो चीज़ आपके माइंड में है या चीज़ आपको टेंशन या स्ट्रेस दे रही है। और उसके साथ में लाइक I said, लोगों के बीच होना जितना ज़्यादा अवॉइड कर सकते हैं उतना ज़्यादा अवॉइड कीजिए। इस महीने आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और mental exercise of the month आपके लिए रहेगी कि आपने अकेले बैठ के अपने आप के साथ कनेक्ट करना है, अपने लिए जो भी आपने गोल सेटिंग की है, अपनी लाइफ से जो भी आप अचीव करना चाहते हो उन गोल्स को विजुलाइज करना है, उन चीज़ों के बारे में सोचना है। और आप जो भी अपनी लाइफ में है, आपकी लाइफ में जितना भी है, चाहे कम चाहे ज़्यादा, उसके लिए जितना ज़्यादा थैंक यू बोल सकते हो उतना ज़्यादा थैंक यू बोलना है। थैंक यू एक्सरसाइज आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, तो थैंक यू एक्सरसाइज आपने ज़रूर ज़रूर प्रैक्टिस करनी है। आपके लिए colour of the month blue की कोई भी शेड अच्छी रहेगी। उसके अलावा आप वायलेट, इंडिगो टाइप की शेड्स या स्काई ब्लू, इसकी कोई भी शेड्स जो हैं वो आप डेफिनेटली अपनी लाइफ में इन्वॉल्व कीजिए, आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। रोज़ सुबह उठ के नीला आकाश जो है, स्काई जो है, उसको ज़रूर देखिए, वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। नंबर ऑफ द मंथ आपके लिए रहेगा नंबर टेन या नंबर वन, तो ये दो भी नंबर आपके लिए अच्छा रहेगा। और अगर और प्लीज़ ध्यान रखिए, अगर कोई भी ऐसी चीज़ आपने की है जो आप सबके साथ शेयर नहीं कर पाए हैं तो शेयर कीजिए, क्योंकि एनी विच वेज इस महीने वो सामने आने वाली है और आपको वो एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। और इससे ज़्यादा अगर आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक लिंक के द्वारा, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या कमेंट सेक्शन के द्वारा कांटेक्ट कर सकते हैं। और इन वीडियोस को ज़रूर लाइक कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ फीडबैक के द्वारा ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियोज़ जो है कैसी लग रही हैं, प्रेडिक्शंस कितनी सही हो रही हैं आपके लिए और क्या चीज़ें हैं आप जो चाहते हैं मैं इन प्रेडिक्शंस में और इन्वॉल्व करूँ। मैं आपके साथ मिलूंगी अगले महीने के लिए, तब तक के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है तो मत जाइए, मास्क लगाइए, हैंड ग्लव्स लगाइए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए, गाइडलाइंस का पालन कीजिए और अपने आप को सेफ रखिए। Take care, bye bye.